और चर्चा को हम आगे बढ़ाएंगे खास मेमान हमारे साथ लगता जुड़ेवें सबसे पहले प्रेम शुकला जी जो सवाल मैंने पहले पूझाता आवाज दी जा पाई थी सवाल यह है कि सबका साथ सबका विश्वास कैसे हासल किया जाएगा जब बात सिर्फ एक पक्षी होगी मुस्लिम पक्ष का यह आरोप है वो बार बार बता रहे हैं फवारा है लेकिन आपनों कह रहे हैं शुवलिंग है अब सचाई देश के सामने कैसे आएगी यह एकाम आद को नहाई दिलाना भी विश्वास अरजित करने का एक मारग है तो अगर इस देश के बहुत संकेक सबुदाय की आस्था पर सदियों से हुआ प्रहार जारी रखना क्या विश्वास अरजित करने का मारग हो सकता है ऐसे जब समयधाने मारग से नहायालाई विश्चिकोन से अगर इस विवाद के हल की गुंजाईश बंदी है, तो हर किसी को इस विवाद का हल करना चाहिए, ताक अपकर एक दूसरे के प्रत जो विश्वास है और सुद्रिन को सके, तो हम तो विश्वास को सुद्रिन करने की निश्रा में ही काम कर रहे हैं, लेकिन जो विभाजनवा जिन को अरंगाजेब में आस्था करती है है और विष्वेसवर में आस्थानी एंफने मुझानग करदेना उनके शिवर लिंग पर वजू करने का जिड रखना यह ऍवेजनवादी सेक्तिजिएंग का नहीं तो किसका काम है अगर सावहार्द की बात करें गंगा जमिनछ नंसकृट की बात करें तो та क्या गंगा की आस्तपर जम flips करते यह क्या, आप जो हैं अगर मान ली जिए किसी की मस्जित को तोर कर मंदिर बनाया चाहिए गया होता और यह मुश्लिम धर्म के लोग प्रमानित कर देते हैं कि हिंदू का दाई तो नहीं था वह मर्जित सौंप दी जाती है इसी तरह से यही था हो यहां पर हिंदू पक्षका यह भी कहना है कि अगर मस्जिद के भीतर से मंदर के पुक्ता प्रमार मिल रहे हैं, तो ये तो मुसलिंपक्ष की ही जिम्मिदारी होनी चाहिए कि वो सौंब दे अब उस मज़िद को मंदर के हिसे में, क्योंकि वहाँ पर शिर्वलिंग का मिला, शिर्वलिंग आप लोग कह रहे हैं कि फवारा है फवारा का कनेक्शन का है वाटर का लोग पूछ रहे हैं फवारा का बाकी बिजली सप्लाई का है ये सवाल आप लोगों से पूछे जा रहे हैं कम से कम जाच को तो आगे बढ़ने दीजे अगर सर्वे पर ही बार-बार सवाल खड़े किये से किसी के भी आराध्य देव को लेकर जिसमें करोडों लोगों की आस्था हो उसको लेकर इस तरह की टिपड़ें आपको लग रहा है कि यह देश यह देश का एक बड़ा हिस्सा जो हिंदू वर्ग है जो पूछता है उनको वो बरदाश्ट करेगा हिंदू पक्षिय सवाल प मैं ने भी प्रेम सिक्राजी को सुना परहमल है परहमल सबसे उच जाती में आते हैं तो जितनी जानकारी मुझे इस हिंदुष्पान भारत पे रहते हैं मैं मुसल्मान के साथ साथ एक योड़ और सच्चा भारतिये भी है हर भारतिये की जिम्मेदारी होती है कि वह अपने दर्न से के समाज के लोगों से यह उसना चाह रहाना है कि भारतियों हीा रभारत वर्सक्राख में परेजिद्क हैं कि बяет जिन्सानों ने भनाओा वह जिएंक उम्हां प्रकट हो गए समीन से प्रकट विए उन्पो बोलते हैं और शिवस्त्रोत में 22 का दिखर है 12 वार जोत्र लिंग तेरवा नहीं आ इस अध organizory भाद वो तो बताई रहे हैं पुछा जा रहा है जो जो शिवलंग दावा किया जा रहा है प्रकट होने का मज़ित के भीतर उसके ऊपर कि वाले हिस्से को लोग क्या रहें कि सिमेंट करके उसको चौकोर में कट कर दिया गया है उसको पॉला गूरूप देने के कोशिश को शती पहुचाने की कोशिश की गई है तो जाच होने दीजे जाच में कम से कम सच तो सामने निकल कर आए ना और यहां तो समाजवादी दौत में 12 का जिकर था 12 यह तेरवा शडिंग हो गया है तो आज समझे ए मेरी हमें धोका नहीं दे रहे हैं आप लोग हम मुसलमान है हमारा धर्म मुसलमान है मैं हिंदू समाज से बात कह रहा हूं कि या 12 होंगे या 13 होंगे पिरकट कैसे हो गए बाबाबा